जोहार, नमस्कार। एक झारखंडी शेर से दो बिहारी सियार टकराने के लिए पगला गया है। तो आज वही लोग का दिमाग का हम ऑपरेशन करने वाले हैं, तो वीडियो में अंत तक बने रहिए, मज़ा आने वाला है। तो झारखंड विरोधी मंच के द्वारा 6 नवंबर को जमशेदपुर में कुछ बिहारियों के द्वारा टाइगर जयराम महतो पर गंभीर आरोप लगाते हुए टाइगर जयराम महतो का पुतला दहन किया गया है। अब उन लोगों ने आरोप क्या लगाया? पहला आरोप टाइगर पर लगाया है कि जयराम महतो सिर्फ बिहारियों को ही टारगेट करते हैं। दूसरा आरोप लगाया है उन लोगों ने कि जयराम महतो अपने मंचों से जब भाषण देते हैं तो गाली गलौज करते हैं, जबकि वो अपने आप को पढ़ा लिखा इंसान कहते हैं। और तीसरा आरोप लगाया है कि जो जयराम महतो झारखंड में 1932 खतियान का मांग कर रहा है वो बिल्कुल गलत है। तो अब सुन बिहारी, तुमने अपने ही बयान में कहा है कि झारखंड में और कई प्रदेशों के लोग कमाते हैं, खाते हैं, रहते हैं, उन लोगों को जयराम महतो टारगेट नहीं करते हैं, सिर्फ बिहारियों को टारगेट करते हैं। क्यों टारगेट करते हैं, जरा सोचो। इसलिए टारगेट करते हैं कि बिहारी ही झारखंड के हक अधिकार को छीन रहा है, इसलिए टाइगर जयराम महतो बिहारी को टारगेट करते हैं। और सिर्फ टाइगर जयराम महतो नहीं करते हैं, हर झारखंडी के निशाने में बिहारी हैं। भैया आपके लिए अलग राज्य बना है। जितना दिमाग तुम टाइगर जयराम महतो के ऊपर लगा रहे हो ना, उतना दिमाग अगर अपने बिहार में लगाते तो आज दर दर का ठोकर नहीं बिहारी को खाना पड़ता। आज बिहारी को हर जगह से भगाया नहीं जाता। कुछ दिन पहले महाराष्ट्र से बिहारियों को खदेड़ा गया, अभी कुछ दिन पहले तमिलनाडु से खदेड़ा गया। अगर यही लक्षण रहा तो अब झारखंड से भी खदेड़ा जाएगा। अगर तुम संविधान की बात करते हो कि संविधान हमें अधिकार देता है कि हिंदुस्तान के किसी कोने में कोई भी नागरिक रह सकता है, कमा सकता है, खा सकता है, तो तुमको किसने मना किया है भैया मेरे? रहो, खाओ, कमाओ, हम अब अधिकार नहीं दे सकते हैं तुमको, तुम्हारे लिए अलग राज्य है। यही दिमाग अगर तुम बिहार में लगाता तो आज तुम्हारा ये दशा नहीं होता। जिसको तुम वोट दे करके मुख्यमंत्री बनाया है, उस नीतीश कुमार से नज़र से नज़र मिलाकर सवाल पूछता कि हम बिहारी किसी और राज्य में कमाने के लिए जाते हैं तो वहाँ से बिहारियों को खदेड़ा जाता है, क्यों खदेड़ा जाता है? हम आपको वोट दिए हैं, आपको हमारे लिए नौकरी का व्यवस्था करना होगा, रोजगार का व्यवस्था करना होगा, उद्योग लगाना होगा, हमारे लिए हमारे लिए सिंचाई के साधन उपलब्ध कराना होगा। ये सवाल पूछने का हिम्मत वहाँ नहीं है तुम्हारे पास। और ये जो रामेश्वर चौधरी बोलता है, ये चौधरी नहीं है। जब ये बिहार से आया था ना तो गुदरी पहन के आया था, यहाँ आकर के कुछ कोयला चोरी करके, लोहा चोरी करके अभी थोड़ा सा शर्ट पैंट पहन लिया है। चौधरी झारखंड में किसको कहते हैं मालूम है तुमको? जिसका सत्तर मन का बिहीन पड़ता है। और सत्तर मन का बिहीन का मतलब समझते हो? उसके घर में सत्तर आदमी काम करता है और सत्तर आदमी एक आदमी का कम से कम मिनिमम चार गो होता है परिवार, दो मियाँ बीवी और दो बच्चा, और साल भर सत्तर आदमी को अपने घर में खटाता है और सत्तर चौका कितना हुआ, 280 आदमी को खिलाता है अकेले, उसको कहते हैं चौधरी। ये अपना ना यहाँ टैग लगा लिया है कि हम चौधरी हैं, और यहाँ पर देखो अन्य राज्यों में मतलब चोरी डकैती कर रहा है। उसके बाद दूसरा आरोप जो तुम लगाया है कि जयराम महतो अपने आप को पढ़ा लिखा इंसान कहता है और मंचों से गाली गलौज करता है, तो ये तुमसे सीखने की जरूरत नहीं है टाइगर जयराम महतो की कब कहाँ किस समय कौन सा भाषा का प्रयोग करना है। उसका सारा वीडियो उठा करके देखो, तुमसे बेहतर समझ रखता है टाइगर जयराम महतो कि कब कहाँ किस समय कौन सी भाषा का प्रयोग करना है, समझे? आगे सुन बिहारी, तुमने जो बोला कि टाइगर जयराम महतो 1932 खतियान का मांग कर रहा है वो गलत है। कैसे गलत है भैया? जब बिहार में 1932 का खतियान लागू है और जब बिहार से ही झारखंड अलग हुआ है तो फिर झारखंड में 1932 का खतियान लागू क्यों नहीं होगा? और 1932 का खतियान लागू होने से तुमको क्यों पेट में दर्द हो रहा है? तुम्हारे लिए अलग राज्य बना है, तुम अपने हद, हक अधिकार के लिए अपने सरकार से लड़ो ना, हम झारखंडी तो अपने लिए लड़ रहे हैं। तो ये फालतू बकवास बंद करना कर दो। आज से तुम्हारे लिए ये वार्निंग है, चेतावनी है, अगर झारखंडियों को मत छेड़, मत छेड़ झारखंडियों को लड़ना मुश्किल होगा। हम झारखंडी मिलकर लिखेंगे ऐसा इतिहास की पढ़ना मुश्किल हो जाएगा। और एक बात सुन लो, टाइगर के खिलाफ फालतू कमेंट करना बंद कर दो, नहीं तो हम झारखंडी बिहारियों का वो असर करेंगे कि न मर्दों में गिनती होगा और न हिजड़ों में भर्ती होगा। मालूम है ना, आंदोलन दो साल से चल रहा है। पहले बक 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 कर रहा था कैलाश यादव, झारखंड बंद कराने निकले थे, कई गो बिहारी था, मात्र पाँच गो बिहारी था। और आज फिर दो साल बाद तुम जो विरोध करने आए हो खतियान का, कई गो बिहारी है, पाँच गो है, पाँच से छः नहीं हो पाया। आज कैलाश यादव कौन बिल में घुस गया पता ही नहीं चलता है। और टाइगर जयराम महतो के साथ आज पूरे झारखंड की जनता जुड़ गया है, तीन करोड़ जनता जुड़ गया है। तो बताओ किसमें दम है? तो जागो झारखंड, जागो झारखंडी, अब मौका आया है झारखंड से बिहारियों को अब खदेड़ने का बारी है। कुछ बिहारियों के कारण पूरा बिहार पूरे हिंदुस्तान में बदनाम हो गया है, जबकि बिहार के माटी में एक से एक लाल पैदा हुआ है। गौतम, चाणक्य, अशोक जैसे महापुरुष जन्म लिया, एक से एक क्रांतिवीर पैदा लिया, एक से एक नेता और मंत्री पैदा लिया है। वहाँ जाके लड़ो ने भैया, तुम हमारे जिस बन्ना को बिहार में गन्ना छीनने के लिए कोई नहीं रखता है, वो झारखंड में आकर के मतलब मंत्री बन के बैठा है। तो ये क्या है? हमारे अधिकारों पर कब्जा कर रहे हो, तो इस कारण दिक्कत हो रहा है भैया। इसलिए आपके लिए अलग राज है, हमारे लिए अलग राज है। हम सरकार से लड़ रहे हैं, तुम भी अपने सरकार से अपने हक अधिकार के लिए लड़ो। टाइगर जयराम महतो अभी कोई मंत्री और चीफ मिनिस्टर नहीं है, समझा? जो तुम उसका पुतला दहन कर रहे हो बहुत महंगा पड़ेगा। सुधर जाओ, नहीं तो झारखंडी सुधार देंगे। जोहार।